Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Cardigan, कोटी, जैकेट, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लाउज आदि में बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है। ये पैटर्न two Colour में है। हमारा ये पैटर्न रॉन्ग साइड से बनना स्टार्ट होता है। अब देखिए रॉन्ग साइड से फर्स्ट रो। अब देखिए जो रॉन्ग साइड से हमारी फर्स्ट रो आएगी वो हमारी बेस रो है। तो देखिए ये हमारा फर्स्ट कलर येलो है यहाँ पे। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे और देखिए रॉन्ग साइड से फर्स्ट रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये हमारी बेस रो है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए जो पहला फंदा है सिलाई में, इसको छोड़ के ऐसे ऐसे चेन में आएंगे और देखिए जो सेकंड नंबर का फंदा है, देखिए ये होल दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे और इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। ये देखिए फिर देखिए नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुनना है और नेक्स्ट फंदे में हम पैटर्न डालेंगे। ये एक फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए ऐसे चेन में आएंगे और देखिए जो सेकंड नंबर का फंदा है इसमें हमने सिलाई डालनी है और इस फंदे को सीधा बुन लेना है। फिर देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए जो सिलाई में फंदा है इसको छोड़ के ऐसे सेकंड नंबर के फंदे में, ये देखिए यहाँ पे जो होल दिखाई दे रहा है यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे और जो सिलाई में फंदा है इसको ऐसे स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है।
एक फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट फंदे में पैटर्न डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर हमारा नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आ जाएगा और लास्ट का फंदा सीधा। ये देखिए, तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार दिया, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में देखिए फ्रंट साइड की तरफ से हमारा पैटर्न आया है, तो देखिए बैक साइड की तरफ से हमने इस फंदे को सीधा बुनना है। तो देखिए जिस फंदे में पैटर्न आया है देखिए उस फंदे के पीछे देखिए एक ऐसा ये धागा, देखिए ये छूटा हुआ धागा है, ये देखिए इसके अंदर से हमने ऐसे सिलाई डालनी है और इस फंदे को भी साथ में बुन लेना है। तो ये देखिए ऐसे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जिस फंदे में हमारा पैटर्न आया है उस फंदे के पीछे देखिए ये एक धागा है, इस धागे के अंदर से हमने ऐसे सिलाई डालनी है और इस फंदे को भी साथ में ऐड करके बुन लेना है ऐसे। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए इस धागे को देखिए ऐसे उठाएंगे और इस फंदे को भी ऐसे, तो इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे, धागा पीछे ही रहेगा। एक फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट फंदा ये धागा उठाएंगे ऐसे और फिर इस फंदे को भी दोनों को एक साथ बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए इस धागे को उठाना है हमने और देखिए जो ये एक फंदा है इन दोनों को एक साथ बुन लेना है। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए इस धागे को ऐसे उठाएंगे राइट नीडल से, फिर देखिए जो ये फंदा है इसके साथ ऐड करके इस धागे को भी बुन लेंगे, ये देखिए। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए ये धागा उठा लेना है और इस फंदे के साथ ऐड करके बुन लेना है। फिर एक फंदा सीधा, फिर ये धागा उठाएंगे और इस फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए ये देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जिस फंदे में हमारा पैटर्न आया है उसी फंदे के पीछे हमारा ये धागा है, ये देखिए। और इस फंदे को, ये पैटर्न वाला फंदा और ये छूटा हुआ धागा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, ये देखिए। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए ये धागा उठा लेंगे और फिर इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे।
फिर धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए पे हमारा सेकंड कलर सी ग्रीन है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए पहला फंदा हमने बुन के उतार लेना है, फिर देखिए नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुन लेना है। ये देखिए नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुना। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा आएगा इसमें हमारा पैटर्न आ जाएगा। ये देखिए, तो देखिए जो सिलाई में फंदा है इसको छोड़ के ऐसे चेन में आएंगे और सेकंड नंबर के फंदे में देखिए ऐसे इस होल में हमने सिलाई डालनी है और एक फंदा सीधा बुन लेना है। अब देखिए जो फंदा सिलाई में है इसको स्लिप कर देंगे ऐसे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे और नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा। ये देखिए, फिर नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। ये देखिए, फिर हमने नेक्स्ट फंदा सीधा बुनना है, नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। जो सिलाई में फंदा है इसको छोड़ के ऐसे चेन में आएंगे और सेकंड नंबर के फंदे में हमने ऐसे सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, नेक्स्ट फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आ जाएगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर पैटर्न आएगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर हमने पैटर्न डालना है और एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये एक फंदा सीधा बुना। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में देखिए हमारा फ्रंट साइड की तरफ से पैटर्न आया है। तो देखिए यहाँ बैक साइड की तरफ से हमने ये देखिए ये धागा उठा लेना है। ये ऐसे राइट नीडल से इस धागे को उठाएंगे और इस फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे। ये देखिए फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए इस धागे को उठा लेंगे। ये देखिए ये राइट नीडल से ये धागा उठाया और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर एक फंदा सीधा। फिर देखिए ये फ्रंट साइड की तरफ से जिस फंदे में पैटर्न आया है उस फंदे के देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से देखिए ये धागा है, ये उठा लेना है हमने राइट नीडल से और इस फंदे के साथ ऐड करके बुन लेना है। ये देखिए ये दो फंदे एक साथ बुने। फिर देखिए एक फंदा सीधा, फिर ये धागा उठाएंगे और इस फंदे के साथ बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर ये धागा उठाएंगे और इस फंदे के साथ बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए ये धागा उठा लेना है और इस फंदे के साथ बुन लेना है। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए ये धागा उठाएंगे और इस फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए इस धागे को उठाएंगे और इस फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए इस धागे को उठाएंगे। देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा, तो रिपीट की देखिए एक रो। अब यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट कलर आएगा, ये पहला फंदा बुन के उतारेंगे। ये देखिए ये पहला फंदा बुन के उतारा। अब देखिए फर्स्ट रो में हमारा पैटर्न फर्स्ट फंदे में आ जाएगा। तो देखिए ये जो सिलाई में फंदा है इसको छोड़ के ऐसे चेन में आएंगे और देखिए सेकंड नंबर के फंदे में इस होल में हमने सिलाई डालनी है और इस फंदे को सीधा बुन लेना है। ये देखिए फिर देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा तो ऐसे चेन में आएंगे और सेकंड नंबर के फंदे में हमने सिलाई डालनी है और इस फंदे को सीधा बुन लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा। फिर नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो है और इसमें हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा। नेक्स्ट फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, नेक्स्ट फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, ये पैटर्न आएगा, नेक्स्ट फंदा सीधा। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, एक फंदा सीधा, एक फंदे में पैटर्न आएगा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा, फिर लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब बैक साइड से देखिए जो सिक्स रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट और शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.